मैं आपके आश्रम आया, आपके आश्रम में लिखा हुआ है ACHARYA LOKESH आश्रम, तो ये आश्रम मानव सेवा के लिए क्या काम करता है?
देखिए, मैंने जिस समय वाहन विहार स्वीकार किया, मेरे मन में एक ही पीड़ा, मैंने प्रबल वैराग्य से मैंने दीक्षा ली और दीक्षा लेने के बाद अध्ययन अध्यापन पढ़ा, आगमों को पढ़ा, समझ बढ़ी, बुद्धि विकसित हुई। मेरे मन में एक पीड़ा मुझे कचोटती थी कि भगवान buddha और भगवान महावीर दोनों समकालीन है। buddha धर्म पूरी दुनिया में फैल गया, महावीर का दर्शन साइंटिफिक है, मोस्ट रिलेवेंट है, उसके बावजूद सीमित रह गया। और इसी पीड़ा से जन्म हुआ, मैंने वाहन विहार को एक्सेप्ट किया। वाहन विहार एक्सेप्ट करने के साथ मैंने एक ध्येय बनाया कि मैं धर्म को अध्यात्म से जोड़ूंगा, धर्म को समाज सेवा से जोड़ूंगा, धर्म को सामाजिक कुरीतियों के निवारण का माध्यम बनाऊंगा। मैं ये नहीं कहता भगवान महावीर सूर्य थे, हम उनके नाखून की ओर नहीं कर सकते, तुलना नहीं कर सकते, लेकिन सूर्य की अनुपस्थिति में हम दिया बनकर के तो टिमटिमा सकते हैं। ये दिए और तूफान की जो लड़ाई है अब संस्कृति की और संस्कृति की, तो हम दिया बनकर के टिमटिमाए। और मेरी संस्था ने एक अहिंसा विश्व भारती संस्था की स्थापना हुई, जिसके अंदर आज दिगंबर भी हैं, श्वेतांबर भी हैं, मूर्ति पूजक भी हैं, स्थानकवासी भी हैं और तेरापंथ परंपरा को मानने वाले लोग भी मेरे से जुड़े हुए हैं। लेकिन उतने ही नॉन जैनी लोग जो लाइक माइंडेड हैं, जो उदारवादी है, जो समन्वयवादी है, जो समाज और देश के लिए कुछ करना चाहते हैं, मैंने उन सबको भी जोड़ा। और आज अहिंसा विश्व भारती के माध्यम से विश्व शांति केंद्र का भी निर्माण हो रहा है, जहां से पूरी दुनिया में अहिंसा का ट्रेनिंग का कार्यक्रम चलेगा, व्यक्ति निर्माण का कार्यक्रम चलेगा और विश्व को आज महावीर के दर्शन की जरूरत है, उसका कार्यक्रम चलेगा।